Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे arihant workbook class four Hindi, जिसमें कि आज हम पढ़ने वाले हैं Hindi grammar chapter four sarvanam. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना वर्कबुक निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। और अगर आपके पास वर्कबुक नहीं है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां जाके इसे खरीद सकते हैं। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। Chapter4 है sarvanam. नीचे संकेत रूप में sarvanam शब्दों का समूह दिया जा रहा है, उसकी सहायता से दी गई कहानी पूर्ण कीजिए। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए इस बॉक्स में दिया गया है, अब आपको इसकी सहायता से इसे जो है ना पूरा करना है। तो देखिए इसमें क्या है कि कल्लू भेड़ें चराया करता था। एक दिन यहाँ क्या होगा, उसे एक शरारत सूझी, वह भेड़िया आया, भेड़िया आया चिल्लाने लगा। उसकी आवाज़ सुनकर गांव वाले वहां इकट्ठे हो गए। उन्हें खेत में आया देख कल्लू हंसने लगा। अब वह अक्सर ऐसा ही करता था। दुर्भाग्यवश एक दिन वहां सचमुच में भेड़िया आ गया। उस दिन भी वह पहले की तरह चिल्लाता रहा, मगर उसे बचाने कोई नहीं आया। सभी समझते रहे उसको तो यूं ही झूठ बोलने की आदत पड़ गई है, और भेड़िया उसे मारकर खा गया। ठीक है, कितनी अच्छी कहानी थी। तो इसे आपको इस कहानी में आपको, अ, sarvanam शब्द लगाना है और उसे पूरा करना है। तो इसी तरह से जिस तरह से यहाँ दिया हुआ है उसी तरह आपको और भी बहुत सारा कहानी इस तरह से, अ, मिल जाएगा, या एग्ज़ाम में आपको इस तरह से दिया रहेगा तो आपको ऐसे ही बनाना है। ठीक है, उसके बाद है उचित sarvanam शब्दों का प्रयोग करते हुए वाक्यों को फिर से लिखिए। मोहन चुपचाप है, पता नहीं आज मोहन क्यों दुखी है। अब यहाँ पे आपको sarvanam शब्द का प्रयोग करना है। तो मोहन चुपचाप है, पता नहीं आज वह क्यों दुखी है। मोहन दो बार आया है तो दो बार हम मोहन का यूज़ नहीं करेंगे। मोहन चुपचाप है, पता नहीं आज फिर से मोहन है, तो हम मोहन की जगह वह का प्रयोग करेंगे। वह क्यों दुखी है। आज लता जी का कार्यक्रम है, हम सब लता जी का गायन सुनने जाएंगे। तो आज लता जी का कार्यक्रम है, हम सब उनका गायन सुनने जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर लिखेंगे कि हम सब उनका गायन सुनने जाएंगे। ठीक है, राधा कक्षा में प्रथम आई है, पांच विषयों में राधा ने सबसे अधिक अंक पाए हैं। तो राधा कक्षा में प्रथम आई है, पांच विषयों में उसने सबसे अधिक अंक पाए हैं। गीता रोज पूजा करती है, गीता के घर से मंदिर पास ही है। तो गीता रोज पूजा करती है, उसके घर से मंदिर पास ही है।
कविता छुट्टी के दिन स्कूल आ गई। लगता है कविता को किसी ने कुछ नहीं बताया। तो कविता छुट्टी के दिन स्कूल आ गई, उसे किसी ने कुछ नहीं बताया। निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित किए गए पुरुषवाचक सर्वनामों के भेद लिखिए। ठीक है, अब देखिए वह आता ही होगा, तो ये कौन सा सर्वनाम है? पुरुषवाचक सर्वनामों के भेद लिखिए। अब यहाँ पे भेद लिखना है तो अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम, ये कौन सा है? अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। आप आज ना जाइए, तो मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम। मेरी बहन इसी विद्यालय में पढ़ती है, तो उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम। उन्हें आने दो, तो अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। मुझसे ना रूठो, उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम। तो इस तरह से आपको बनाना है। कोष्टक से उचित सर्वनामों को चुनकर रिक्त स्थान भरिए। ठीक है, अब यहाँ कोष्टक में दिया हुआ है, इसमें जो उचित है उसे भरना है। तो वह किसकी गाड़ी है, यहाँ पे क्या होगा? वह। सुन तो लो आखिर सरला क्या कहती है, जिसे देखो वही परेशान दिखता है। मैं झूठ नहीं बोल रहा, किसी से भी पूछ लो। ये कैसी बातें हैं। सर्वनाम से संबंधित अशुद्धियों को दूर कर वाक्यों को फिर से लिखिए। ठीक है, तो यह मेरे वाहन है, तो अब देखिए यहाँ पे आपको शुद्ध करना है, ये शुद्ध नहीं है, तो इसमें क्या होगा? यह मेरे वाहन है, तो ये नहीं होगा, यह मेरा वाहन है। ठीक है, क्या वह सब आने वाले हैं, तो क्या वह सब आने वाला है। जिसका लाठी उसका भैंस, तो जिसकी लाठी उसका भैंस। जेब में कोई तो, जेब में कोई तो रख लो, तो क्या होगा? जेब में कोई तो नहीं होगा, जेब में कुछ तो रख लो। ठीक है, खाई देख वे घबरा गया, खाई देख वो घबरा गया। ठीक है, इसी तरह से बनाना है। इसके बाद है संज्ञा शब्दों के बदले उचित सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित गद्यांश को फिर से लिखिए। अब देखिए यहाँ पर आपको संज्ञा शब्द का, संज्ञा शब्दों के बदले आपको यहाँ जो संज्ञा शब्द दिया हुआ है उसके बदले आपको सर्वनाम का प्रयोग करना है और इसे लिखना है। तो राम अयोध्या के राजा थे, राम के पिता राजा दशरथ थे, राम की पत्नी का नाम सीता था। सीता जनक, सीता राजा जनक की पुत्री थी। सीता ने लव और कुश को जन्म दिया था। लव और कुश बड़े ही साहसी और होनहार बालक थे। लव और कुश महर्षि वाल्मीकि के शिष्य थे। लव और कुश का जन्म वाल्मीकि के ही आश्रम में हुआ था। ठीक है, अब हम इसे लिखेंगे तो किस तरह से लिखेंगे? सर्वनाम शब्द का प्रयोग करके। तो राम अयोध्या के राजा थे, उनके पिता राजा दशरथ थे।
उनकी पत्नी का नाम सीता था। सीता राजा जनक की पुत्री थी। उसने लव और कुश को जन्म दिया था। वे बड़े ही साहसी और होनहार बालक थे। वे महर्षि वाल्मीकि के शिष्य थे। उन दोनों का जन्म वाल्मीकि के ही आश्रम में हुआ था। ठीक है, इस तरह से बनाएंगे तो आपका वर्कबुक कंप्लीट हो चुका है। कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे channel NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.